अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। राइटिंग स्किल जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है नाइन्थ 10th के लिए। आप जानते हैं इस पर 20 मार्क्स होते हैं और 15 मार्क्स के लिए अभी तक मैं 5 वीडियोस बना चुका हूँ, यानी लेटर राइटिंग पर 2 वीडियोस, डायलॉग राइटिंग और स्पीच राइटिंग पर एक एक वीडियो, उसी तरह से वर्बल एंड नॉन वर्बल पर 35 मिनट्स का एक वीडियो। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उन्हें भी ज़रूर देख लीजिए और उन्हें डाउनलोड भी कर लीजिए। आज का मेरा वीडियो ये आखिरी वाले 5 मार्क यानी Report Writing के बारे में होने वाले हैं। इसके बाद एक वीडियो और बनाएंगे जो इंशाल्लाह स्टोरी राइटिंग पर होगा। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए आज Report Writing के बारे में हर तरह से मुकम्मल जायज़ा लेते हैं। Report Writing जिसे हम urdu में रूदाद नवीसी कह सकते हैं, एट नाइन्थ और इसके अलावा 10th एलेवेंथ ट्वेल्थ के लिए ये इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। स्टैंडर्ड एट्थ और नाइन्थ के लिए ये क्वेश्चन 5 मार्क के लिए पूछा जाता है। इस वीडियो में मैं इसकी मार्किंग स्कीम बताऊंगा, Report Writing में कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है, इसके लिखने की स्टेप्स क्या होती है और इसके लिए कुछ आसान टिप्स क्या हो सकती है, मैं आपको इंशाल्लाह इस वीडियो में बताऊंगा। तो मेरे साथ बने रहिए। जैसे आप जानते हैं, अखबारों में न्यूज़ जो प्रिंट होती है उसके ज़रिए हमें उस ख़बर के बारे में पूरी मालूमात मिलती है कि वाक़या क्या है, वाक़या कहाँ हुआ, कब हुआ, कौन-कौन लोग इसमें इन्वॉल्व है वगैरह। आपको भी इम्तिहान में इस तरह की Report Writing लिखने के लिए आती है जहाँ पर कोई फंक्शन जो आपके स्कूल में हुआ है उसकी जानकारी आप Report की तरह मैगज़ीन में देंगे, या बाज़ दफ़ा किसी एक्सीडेंट या कोई अहम वाक़या जो आपके सामने हुआ है आप उसकी Report बयान कर रहे हैं। 10th की कोर्स बुक हमें बताती है कि टाइप्स ऑफ न्यूज़ यानी ख़बरों की किस्में क्या है। आप जानते हैं न्यूज़ स्पोर्ट्स की हो सकती है, बिज़नेस की हो सकती है, इसके अलावा पॉलिटिकल न्यूज़ होती है, साइंस के फील्ड के बारे में न्यूज़ हो सकती है, एजुकेशनल फील्ड के बारे में न्यूज़ होती है, करंट अफेयर्स और नेशनल, इंटरनेशनल या फिर रीजनल, इस तरह से मुख्तलिफ़ किस्म की न्यूज़ होती है। साथ ही साथ किताब हमें बताती है कि न्यूज़ का टेम्पलेट कुछ इस तरह से होना चाहिए, यानी सबसे पहले हेडलाइन जिसे हम टाइटल कहते हैं लिखा जाता है, इसके बाद डेट लाइन होती है। डेट लाइन में हमें डे, डेट, प्लेस, रिसोर्स वगैरह लिखना होता है। फिर उसी के नीचे इंट्रोडक्शन के कुछ सवालात होते हैं होते हैं जिसमें हमें डब्ल्यू एच क्वेश्चंस की मदद से एक पैराग्राफ तैयार करना है। फिर हम एक दूसरा पैराग्राफ बनाते हैं जो कि एक छोटा सा मुख्तसर पैराग्राफ होता है, इसमें भी तफसीलात डाली जाती है और आखिरी पे कंक्लूजन होता है।
न्यूज़ Report ये क्वेश्चन हमें क्वेश्चन नंबर सिक्स बी में मिलता है। न्यूज़ Report के मुकाबले में आपको स्टोरी राइटिंग भी लिखने को आती है। स्टोरी राइटिंग के बारे में हम फिर किसी दूसरे वीडियो में बात करेंगे। ये क्वेश्चन पाँच मार्क के लिए पूछा जाता है और अगर स्टूडेंट पूरे तवज्जो के साथ ये वीडियो देखे और समझे तो इंशाल्लाह उन्हें पाँच में से पाँच या कम से कम चार मार्क्स तो मिल ही सकते हैं। यहाँ पर मार्क्स की डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरह से होगी। टाइटल और शुरुआत करने पर आपको एक मार्क मिलेगा। वोकबलरी और ग्रामर के इस्तेमाल पर आपको एक मार्क मिलेगा। किस तरह की वोकबलरी का इस्तेमाल करना है इंशाल्लाह मैं आपको अगली स्लाइड में जल्द बताऊंगा। जी हाँ, न्यूज़ Report में कुछ इस तरह के अल्फाजों का इस्तेमाल हमें करना है जिससे हमारी लिखी गई राइटिंग बाकायदा एक न्यूज़ Report की तरह लगती है। आप जानते हैं हर फील्ड में कुछ ख़ास किस्म के अल्फाज का इस्तेमाल होता है। जैसे मेडिकल फील्ड में आप जाते हैं तो वहाँ पर doctor, nurse, dressing, bandage, patient, इस तरह के कुछ अल्फाजों का इस्तेमाल होता है। न्यूज़ Report लिखने के दौरान भी कुछ इस तरह के ख़ास अल्फाज का हमें इस्तेमाल करना है। तीसरा पॉइंट यहाँ हमें ये पता चलता है कि जब हमें यहाँ मिसालें देते हैं, अपनी बातों को समझाते हैं, तफसीलात बयान करते हैं, तो हमें यहाँ पर दो मार्क मिलते हैं। और जब हम तरतीबवार अपने आर्टिकल को कंक्लूड करते हैं यानी इख्तिताम पजीर करते हैं तो हमें यहाँ पर एक मार्क मिलता है। यानी आप कह सकते हैं कि टाइटल के अलावा मेन बॉडी पर आपके चार मार्क्स डिपेंड करते हैं, क्योंकि आपका जो मेन पैराग्राफ है वहाँ पर आपके दो मार्क और उसी में शामिल होते हैं वोकैबुलरी ग्रामर का एक मार्क और आखिर में हम कंक्लूड करते हैं उस पर भी हमारा एक मार्क। अब जान लीजिए कि Report Writing लिखते वक्त हमें किन बातों का ध्यान रखना है। उसमें से चंद मोटी मोटी बातें ये है। जैसे कि आप समझते हैं कि Report Writing जाहिर सी बात है किसी हो चुके वाक़ये के बारे में है, इसलिए हमारे ज़्यादातर सेंटेंसेस पास्ट टेंस के होना चाहिए। यहाँ पर आपके अक्सर जुमले इस तरह के होंगे जो पास्ट टेंस, ख़ासतौर से सिंपल पास्ट टेंस के हो। इसी से जुड़ी हुई दूसरी बात है कि आपको यहाँ पर पैसिव वॉइस का इस्तेमाल करना है। जो बच्चे पैसिव वॉइस के बारे में ज़्यादा नहीं जानते तो उनके लिए ग्रामर का ये टॉपिक मैंने डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक डाल दूंगा, वो वीडियो भी आप देख लीजिए। पैसिव वॉइस में आपको वॉज वेयर का इस्तेमाल करते हुए वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करना होता है। पैसिव वॉइस में इस्तेमाल होने वाले चंद जुमले मैं आपके स्क्रीन पर कुछ देर के बाद दिखाऊंगा, जिसे आप अच्छी तरह से जहन नशीन कर लीजिए। यहाँ अगला पॉइंट है कि Report Writing लिखते वक्त आप इनडायरेक्ट स्पीच का इस्तेमाल करें। आप जानते हैं जो बातें हम करते हैं उसके दो अंदाज़ होते हैं, एक कहलाता है डायरेक्ट स्पीच, दूसरा होता है indirect speech. Direct speech की एक आम पहचान ये है कि उसमें पंक्चुएशन मार्क्स वगैरह का इस्तेमाल होता है, कॉमा, इन्वर्टेड कॉमास, exclamation sign, question mark वगैरह। तो हमें इस तरह के सेंटेंसेस इस्तेमाल नहीं करना है, बल्कि हमें इनडायरेक्ट किस्म के जुमले इस्तेमाल करना है। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इस ग्रामर किस तरह से सॉल्व करते हैं, इसका भी एक वीडियो मैं बना चुका हूँ, जिसकी लिंक नीचे दी जा रही है। Report Writing का अगला उसूल ये है कि आपको फर्स्ट पर्सन में यानी कि आई और वी का इस्तेमाल जुमलों में नहीं करना है। कोशिश कीजिए कि आपके सेंटेंसेस ज़्यादा से ज़्यादा इस तरह के हो जहाँ पर थर्ड पर्सन का इस्तेमाल किया गया हो, यानी कि ही, she, it वगैरह या दे वगैरह इस तरह के लफ्ज़ों का इस्तेमाल हो और इनसे बनने वाले अलग अलग प्रोनाउंस, जैसे ही से बनता है हिम, हिज, हिमसेल्फ। जैसे कि वीडियो के शुरू में मैंने आपसे कहा था कि हर शोबे में कुछ ख़ास किस्म के वोकैबुलरी यानी अल्फाज का इस्तेमाल होता है। Report Writing में आपको स्क्रीन पर दिए जा रहे अल्फाज को अपनी Report Writing में इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे सेलिब्रेट, जश्न मनाया गया, ऑर्गेनाइज्ड, इंतज़ाम किया गया, अरेंज, इंतज़ाम किया गया, वॉज हेल्ड, फ़लाँ प्रोग्राम लिया गया, कंडक्टेड, या दूसरी लाइन में इनवाइटेड, फ़लाँ शख्स को बुलाया गया था, मदऊ किया गया था, प्रिसाइडेड यानी फ़लाँ साहब ने प्रोग्राम की सदारत की, इंट्रोड्यूस तारुफ पेश किया गया, स्टार्टेड शुरुआत हुई, और इसी तरह से बाकी अल्फाज को भी आप अच्छी तरह से जहन नशीन कर लीजिए। तीसरी लाइन में फेलिसिटेटेड यानी बधाई दी गई, मुबारकबाद दी गई, गेव स्पीच तकरीर की, एडवाइज्ड मशवरा दिया, टोल्ड ने कहा, इंचार्ज इंचार्ज ऑफ यानी फ़लाँ चीज़ के ज़िम्मेदार, पार्टिसिपेटेड हिस्सा लिया, अटेंडेड शामिल हुए, प्रोग्राम में हाजिर हुए, डेकोरेटेड सजाया गया, प्रपोज्ड बात पेश की, वोट ऑफ thanks शुक्रिया अदा किया या रस्म शुक्रिया अदा की गई, एंडेड प्रोग्राम ख़त्म हुआ, क्लोज्ड, वेयर स्टेज स्टेज पर थे, बिगैन विथ शुरुआत हुई, कॉन्ग्रेचुलेटेड मुबारकबाद पेश की, इंजॉयड मज़ा लिया। ये अल्फाज निहायत आसान भी है और आप इसे आसानी से याद भी कर लेंगे। इस तरह से आपका जो Report Writing का एक्टिविटी है इंशाल्लाह वो आसान और बहुत अच्छा हो जाएगा। आपके स्क्रीन पर इसी तरह से कुछ इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स है, आप इन्हें भी अच्छी तरह से याद कर लीजिए। जहां मुनासिब लगे आप अपने वीडियो को पॉज कर लीजिए और इन अल्फाज को अपनी नोटबुक में लिख लीजिए। आइए अब मैं आपको आगे लेकर चलता हूं कि एक्चुअल न्यूज़ किस तरह से लिखी जानी है और उसके लिए हमें किस तरह के जुमलों का इस्तेमाल करना होगा।
आपको Report कुछ इस तरह से लिखने हो कि आपके स्कूल में कोई जलसा इनकाद किया गया था, चाहे वो टीचर्स डे सेलिब्रेशन हो, इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन हो या रिपब्लिक डे पर मुनक़िद किया हुआ कोई प्रोग्राम। आप स्क्रीन पे बताए गए इन जुमलों का इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इनमें छोटा मोटा सा चेंज आपको करना होगा, जैसे टाइम, डेट या जगह। उसी तरह से आए हुए मेहमानों के नाम भी आपको सवाल के मुताबिक लिखने होंगे। जैसे पहला sentence, our school had organised dash on dash. हमारी स्कूल ने फ़ला मौके पे फ़ला प्रोग्राम इनेकाद किया। अब वो प्रोग्राम कोई भी हो सकता है, उसकी डेट भी अलग हो सकती है। या आप दूसरे नंबर का सेंटेंस यूज़ करेंगे, our school celebrated dash on dash, यानी हमारी स्कूल ने फ़ला फ़ला मौके पर फ़ला प्रोग्राम इनेकाद किया। तीसरा sentence, the send off for students of standard 10th was held in the school hall on dash at 11 A M. दसवीं जमात के तुलबा का सेंड ऑफ प्रोग्राम इतनी तारीख को इतने बजे मुनक़िद किया गया। या चौथा sentence, the annual sports day was held in our school on, हमारे स्कूल में स्पोर्ट्स डे मनाया गया और वो इतनी तारीख को मनाया गया। या पांचवा sentence, our school had arranged picnic on, हमारे स्कूल ने पिकनिक का इनेकाद किया। Sixth sentence, Mister X Y Z was the chief guest of the programme. फला फला शख्स हमारे इस प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी थे। या फिर Mister X Y Z presided over the function. X Y Z साहब हमारे इस प्रोग्राम के सदर थे। अगला सेंटेंस हम इस तरह से मॉडिफाई करेंगे, the programme started with prayer. Programme की शुरुआत दुआइया कलमात से हुई। फिर उसके बाद our school headmaster introduced the chief guest. हमारे स्कूल के हेडमास्टर साहब ने मेहमान खुसूसी का तारुफ कराया। फिर various cultural programmes were also organised arranged. मुख्तलिफ़ किस्म के सकाफ़ती प्रोग्रामों का यहाँ इनेकाद किया गया। The programme began with Quran recitation. Programme की शुरुआत तिलावत कुरान पाक से हुई। नेक्स्ट सेंटेंस कुछ ऐसा हो सकता है, the light decoration was very attractive. Light का इंतज़ाम बहुत ही अट्रैक्टिव था। Then plays and dances were staged by the students. या आप उसके अलावा लिख सकते हैं quiz and sports contest were held. सवाल जवाब के मुकाबले हुए। Headmaster congratulated all the winners. Headmaster साहब ने मुकाबले में जीतने वालों को मुबारकबाद पेश की वगैरह। आप चाहे तो वीडियो को यहाँ पॉज कर लीजिए और इन इंपॉर्टेंट लाइंस को अपनी नोटबुक में ज़रूर लिख लीजिए। चलिए आगे आपको एक्चुअल एग्जांपल दिखाते हैं।
हमारे Report Writing का फॉर्मेट कुछ इस तरह से है जो आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। जब एक स्टूडेंट 15 से 18 लाइंस के दरमियान अपनी Report Writing तैयार कर लेता है तो उसे चाहिए कि वो उसे एक फ्रेम बना दे। हालांकि ऐसा करना कोई ज़रूरी नहीं है, पर ये आपके जवाब को एक अच्छा अट्रैक्शन दे देता है। याद रहे, ये बॉक्स या फ्रेम आपको आंसर लिखने की शुरुआत में नहीं बनाना है, बल्कि आपका आंसर पूरा कंप्लीट हो जाने के बाद बनाना है। वरना अगर आप पहले से ही बॉक्स बना लेंगे तो हो सकता है आपका ये बॉक्स छोटा या ज़्यादा बड़ा हो जाए। सबसे पहले आपको हेडलाइन यानी टाइटल लिखना होता है। आमतौर पर बोर्ड का पर्चा आपको हेडलाइन पहले से ही देता है। यहाँ पर स्टूडेंट को तकरीबन एक मार्क मिल जाता है। इसके बाद डेट लाइन होती है। याद रहे, आपको डेट लाइन इस तरह की कोई हेडिंग नहीं लिखना है, बल्कि आपको यहाँ पर डे, डेट, प्लेस और रिसोर्स यानी आपको ये खबर कैसे मिली, कहाँ से मिली। जैसे आमतौर पर PTI, press trust of India, इस तरह का रिसोर्स आप लिख सकते हैं। इसके बाद अगली लाइन में आपका मेन बॉडी होगा। यहाँ पर आप इंट्रोडक्शन में तीन लाइंस कुछ इस तरह से तरतीब देंगे कि पहली लाइन में आप कुछ इस तरह के सवालात जैसे वाकया क्या था, कौन उसमें शामिल था, वाकया कब हुआ और कहाँ हुआ, यानी इन चार डब्ल्यू एच वर्ड्स का इस्तेमाल आपको करना है। मिसाल के तौर पर आप रेल के कोई एक्सीडेंट की न्यूज़ प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको बताना है कि क्या हुआ है, रेलवे का कोई एक्सीडेंट हुआ है, कौन इसमें शामिल है, ये वाकया कब और कहाँ, किस रेलवे स्टेशन के करीब हुआ है। इस तरह से आपको अपनी पहली शुरुआती लाइंस बनाना है। इसके बाद आपकी दूसरी लाइंस हो सकती है क्यों, कि ये वाकया क्यों हुआ। और तीसरी लाइन में हम यहाँ पर दिखाएंगे कि इस वाक़े में किन का पार्टिसिपेशन है। Report Writing के अगले हिस्से में यानी अगले पैराग्राफ में हमारा मेन कंटेंट आएगा और यहाँ पर हम एक इम्पॉर्टेंट सवाल यानी हाउ इस पर बात करेंगे। यहाँ पर भी आपको सवाल लिखना नहीं है, बल्कि आपको समझाना है कि ये पूरा वाकया किस तरह से हुआ है, चाहे फिर वो वाकया आपके स्कूल में किसी गैदरिंग का हो या सड़क पर होने वाले किसी हादसे के बारे में हो या बैंक में होने वाली कोई रॉबरी के बारे में हो। आपको पूरी डिटेल्स यहाँ पर बतानी होंगी। Report Writing का हमारा आखिरी पैराग्राफ जो कि एक छोटा मुख्तसर पैराग्राफ होता है, यहाँ पर हम इसे कंक्लूड करेंगे यानी पूरी बात को समराइज़ करेंगे। आप यहाँ पर इस तरह के जुमलों का इस्तेमाल करेंगे जिसके ज़रिए पूरी बात का निचोड़ यहाँ पे समझ में आ जाए, या इस तरह का वाकया कभी माजी में हुआ था क्या, आप उसका रेफरेंस दे सकते हैं, या फ्यूचर में भी इस तरह के हालात के लिए क्या स्टेप्स उठाई जा सकती है आप यहाँ पर बता सकते हैं।
स्क्रीन पर Report Writing की एक क्वेश्चन वाली स्लाइड पेश कर रहा हूँ। पहले आपको एक इनविटेशन बताया जा रहा है, जहां पर बताया गया कि the prize distribution ceremony function on 15 February 2020, यानी तकसीम इनामत का प्रोग्राम है, उसकी तारीख बताई गई। चीफ गेस्ट होंगे डॉक्टर पाटिल, जो कि एक एजुकेशनिस्ट है। प्रोग्राम के प्रेसिडेंट होंगे, तीसरी लाइन में बताया गया, president of the function the Zila Parishad education officer. और ये प्रोग्राम सिर्फ सेकेंडरी स्टूडेंट्स के लिए है। पांचवी लाइन में इसकी वेन्यू यानी मकाम बताया गया, जगह बताई गई कि ये किस जगह पे हुआ था, new vision high school, MG road, Thane west. आखिरी में हिदायत दी गई है, your school organise the annual prize distribution function, write a report of function for your class magazine with the help of the points given in the invitation. अब आपको ऊपर बताए गए इन पॉइंट्स की मदद से एक Report तैयार करना है जिसमें तकसीम इनामात का पूरा जलसा किस तरह से इनेकाद हुआ था आप बताएंगे। आइए इसका आंसर देखते हैं। पहले आंसर में टाइटल यानी हेडलाइन डाली गई, प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी। इसके बाद डेट लाइन है, यहाँ पे एटीन्थ फरवरी बताई जा रही है और इसका प्लेस है थाने। आप चाहे तो यहाँ पर रिसोर्स बाय क्लास मॉनिटर इस तरह से लिख सकते हैं या फिर बाय क्लास टीचर। वीडियो की लेंथ को मुख्तसर रखने के लिए मैं पूरा आर्टिकल पढ़कर सुनाने के बजाय आपको सलाह दूंगा कि आप वीडियो को यहाँ पॉज कर लीजिए, साथ ही साथ अपनी नोटबुक में लिख भी लीजिए। आप गौर करेंगे पिछली स्लाइड्स में मैंने जो अल्फाज बताया था और जिस तरह के सेंटेंसेस आपको बताए गए थे, यानी पैसिव वॉइस के सेंटेंसेस, थर्ड पर्सन का इस्तेमाल, वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। आपको ज़्यादातर सेंटेंसेस में वॉज वेयर का इस्तेमाल दिखाई देगा और वॉज वेयर के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म यानी तीसरी शक्ल दिखाई देगी। अगर आपने पैसिव वॉइस की अभी तक प्रैक्टिस नहीं की है तो मैं आपको सलाह दूंगा कि आप पैसिव वॉइस इस ग्रामर को अच्छी तरह से मजबूत कर लें। हमारी पहली लाइन कुछ इस तरह की है, prize distribution ceremony was organised in New Vision High School on the fifteenth February 2016। New Vision High School में 15 फरवरी 2016 को तकसीम इनामात का प्रोग्राम रखा गया। Doctor Patil, an educationist, had been invited as the chief guest. Doctor Patil को चीफ गेस्ट के तौर पे बुलाया गया था। आप गौर करेंगे इन जुमलों में पैसिव वॉइस का इस्तेमाल हो रहा है। The function was presided by the Zila Parishad education officer in the presence of the dignitaries in the town. Programme की सदारत जिला परिषद के ऑफिसर साहब ने की। The function started accurately on the scheduled time.
प्रोग्राम अपने वक्त के मुताबिक तय शुदा वक्त के मुताबिक शुरू हुआ। The function was inaugurated by the chief guest by lighting the lamp. इसके बाद प्रोग्राम को इफ्तिताह के लिए शमा जलाई गई। The headmaster introduced the president and the chief guest and the and all the other honourable guest briefly. Headmaster साहब ने आए हुए मेहमानों का तारुफ मुख्तसरन पेश किया। All of them were felicitated with bouquets. तमाम मेहमानों का फूलों के ज़रिए इस्तकबाल किया गया। Then the main function of the prize distribution started. फिर असल प्रोग्राम तकसीम इनामात का शुरू हुआ। One of our students Ganesh Mokashi who had secured the highest marks in all subjects was felicitated first. एक तालिब इल्म जिसने सबसे ज़्यादा मार्क्स हासिल किए थे, सबसे पहले उसे इनाम से नवाजा गया। The chief guest offered him the prize of rupees one thousand and a medal. मेहमान खुसूसी ने उसे एक हज़ार रुपये और तमगा पेश किया, तोहफे में दिया, इनाम दिया। All the pupils clapped and congratulated him. तुलबा ने तालियां बजाकर उसका इस्तकबाल किया, उसकी हौसला अफजाई की। The student who had done well in different competitions held in the school throughout the year had been honoured by the chief guest. मेहमान खुसूसी ने ऐसे तलबा जो मुख्तलिफ खेलों में या अलग अलग एक्टिविटीज़ में नुमाया काम किए थे, उन्होंने उन्हें उन बच्चों को भी इनामात से नवाजा। While speaking on the occasion, the chief guest Doctor Patil advised us to study hard. Doctor Patil ने हमें नसीहतन कहा कि हम खूब मेहनत करें। He told us to make use of opportunities. उन्होंने कहा कि हम अच्छे मौक़ों का सही इस्तेमाल करें। If we neglect them we will not get them again. अगर ये मौके निकल जाए तो फिर इन्हें दोबारा हासिल करना मुश्किल होता है, यानी वो हमें दोबारा नहीं मिलेंगे। He told us about the difficulties, hurdles that occur in the way of our life. उन्होंने हमें आने वाली ज़िंदगी में मुश्किलात के बारे में भी बताया। But we advised to accept those difficulties, hurdles as challenges and overcome them. उन्होंने मशवरा दिया कि ऐसे मुश्किल हालात को चैलेंज के तौर पे कबूल करना है और उनसे जूझना है, उनका मुकाबला करना है। He supported these principles by telling the examples of great persons like Doctor Baba Saheb Ambedkar, Abraham Lincoln and the example of some players, musicians and actors. उन्होंने हमें डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर, अब्राहम लिंकन, मशहूर खिलाड़ियों और अदाकारों वगैरह की मिसालें दी।
Really the speech was very inspiring. उनकी तकरीर सचमुच में बहुत अच्छी थी। The president took review of the whole function in his speech and stressed the point that there is no success without efforts. Programme के सदर ने अपनी बात में पूरी तकरीर का जायज़ा लेकर ये बात पर जोर दिया कि कामयाबी बिना मेहनत के मुमकिन नहीं। Lastly, the supervisor of our school proposed vote of thanks. Programme के आखिर में हमारे स्कूल के सुपरवाइजर साहब ने रस्म शुक्रिया अदा की। All the teachers and the students worked hard for the success of the event. तमाम असातिज़ा और तलबा ने इस प्रोग्राम की कामयाबी के लिए बहुत सख्त मेहनत की। Report Writing की मज़ीद प्रैक्टिस करने के लिए एक और क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर मौजूद है, जिसका क्वेश्चन लेफ्ट हैंड पर कुछ इस तरह से है। Write a report on how your school celebrated Republic Day. Use of the following points. आपकी स्कूल में यौम जमहूरिया किस तरह से मनाया गया, इसकी Report तैयार कीजिए और उसमें इस्तेमाल होने वाले पॉइंट्स आपके राइट हैंड पर है। यहाँ पर भी आपको डे डेट बताना है प्रोग्राम की। दूस-, तीसरी लाइन में अरेंजमेंट किस तरह से किया गया, इस फंक्शन का मकसद क्या था, मेहमान खुसूसी और दूसरे लोग कौन आए थे, आपका इस प्रोग्राम में क्या पार्ट-, पार्टिसिपेशन था, चीफ गेस्ट ने अपनी तकरीर में क्या कहा, उसी तरह से हेडमास्टर साहब ने अपनी तकरीर में क्या कहा, और आखिर में आपको अपने भी कुछ पॉइंट्स यहाँ पे ऐड करने होंगे। आइए अब इसका जवाब देखते हैं। स्क्रीन पर आपके एक आंसर मौजूद है, आप यहाँ पर स्क्रीन को पॉज कर लीजिए, अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए कारामद रहा होगा। आपसे गुजारिश है कि कम से कम एक स्टूडेंट इसे दूसरे स्टूडेंट तक पहुँचाए। जो लोग इसकी लिंक व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर सकते हैं वो इसकी लिंक को कॉपी करके व्हाट्सएप या फेसबुक पर ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक ये वीडियो पहुंच सके। साथ ही साथ ये भी कोशिश करें कि कमेंट्स में आप मुझे बताएं कि अगले वीडियोस किन टॉपिक्स पे होने चाहिए। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि मैं उन पर भी वीडियोस बना सकूं। तो इंशाल्लाह अगले वीडियो में जल्द मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।